हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। हमारे इस YouTube channel health ki duniya में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, गोरी और निखरी त्वचा पाना सबको अच्छा लगता है, सबकी यही दिलासा होती है कि उनकी त्वचा भी गोरी दिखे और साथ ही साथ वह निखरी निखरी हो। फ्रेंड्स, गोरा रंग पाना कोई एक दिन की बात नहीं होती। जो भी हम नुस्खे आपको बताते हैं आपको उनको रेगुलर यूज़ करना होगा। जिस भी तरह से बताते हैं उस तरह से अगर आप उनको यूज़ करेंगे तो फ्रेंड्स ये जो नेचुरल चीज़ें होती हैं इनसे आपकी स्किन में बहुत अच्छा एक इफेक्ट पड़ता है। अगर आप नेचुरल चीज़ों का वैसे भी अपनी स्किन पे उपयोग करते रहें तो ये आपकी स्किन को ऐसा निखरा बना देती हैं कि एक नेचुरल उसमें ग्लो आने लगता है। फ्रेंड, जो नेचुरल चीज़ें होती हैं उनका हमारी स्किन पे कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। बस आपको इतना करना होता है कि आपको अपनी डेली रूटीन में इन चीज़ों को शामिल करना होगा, तभी आप पूरी तरह से इन चीज़ों का असर अपनी स्किन पे देख पाते हैं। साथ ही साथ फ्रेंड, डाइट भी इसमें बहुत बड़ा एक रोल प्ले करती है। आपको जो ऑयली फूड है खासकर उससे थोड़ी सी दूरी बनाकर रखनी चाहिए अगर आपके अपनी स्किन को हेल्दी रखना चाहते हैं, उसको ग्लोइंग बनाना चाहते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, ऑयली फूड हमारे जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको प्रॉपरली वर्क नहीं करने देता और अगर आपका डाइजेशन ठीक नहीं होगा तो जाहिर सी बात है आपकी जो स्किन है उस पर डलनेस आ जाएगी, आपके चेहरे पर पिंपल्स निकल सकते हैं या फिर झाइयाँ आ सकती हैं या फिर एजिंग आपकी स्किन पे जल्दी हो सकती है। आपकी स्किन ग्लोइंग दिखे, जवान दिखे तो आपको सबसे पहली चीज़ होगी अपनी डाइट को थोड़ा सा कंट्रोल करना, अपनी जो ऑयली फूड है, जंक फूड है उसको अवॉइड करना और दूसरा जो भी हम नुस्खे बताते हैं उनको कुछ दिन तक आपको प्रयोग करना ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, आज का भी मेरा नुस्खा बिल्कुल नेचुरल है, hundred percent effective and hundred percent natural. कोई साइड इफेक्ट इसका आपकी स्किन पर नहीं होने वाला है। आप इस्तेमाल इसको कीजिए, हफ्ते में दो बार कीजिए, तीन बार कीजिए, बहुत अच्छे आपकी स्किन पे रिजल्ट ये देने वाला है। तो आइए चलते हैं, शुरू करते हैं अपने नुस्खे को कि इसके लिए हमें क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहली जो चीज़ मैं यहाँ पर ले रही हूँ ये है फ्रेंड्स, मेरे पास टमाटो है, उसको मैंने कद्दूकस कर लिया था, अभी अभी कद्दूकस किया है तो आप देख सकते हैं थोड़ी थोड़ी झाग इसमें आई है। तो इसको हमने यहाँ पर यूज़ करना है। इसके साथ ही फ्रेंड्स जो दूसरी चीज़ है वो है ये मलाई। मलाई फ्रेंड्स हमारी स्किन पे एक बहुत अच्छा मॉइस्चराइजिंग इफेक्ट देती है। आप वैसे भी, मैं तो यही कहती हूँ कि आप कच्चा दूध है, मलाई है, टमाटर का रस है, नेचुरल फ्रूट्स का रस है, कहने को तो थोड़ा सा अजीब लगता है लेकिन इन चीज़ों को आप यूं ही अपनी स्किन पे अगर लगा लेंगे, जैसे आपने टमाटर कद्दूकस किया उसका थोड़ा सा जूस जो है वो नीचे रह जाता है, उसको भी अगर आप स्किन पे रेगुलर लगाएंगे या दूध को बॉईल करते टाइम थोड़ा सा दूध बच जाता है उसको स्किन पे लगाइए, उसके बाद थोड़ी देर के बाद फेस वॉश कीजिए, फिर बहुत अच्छा ये आपकी स्किन पे एक इफेक्ट डालती हैं। तो आइए देखते हैं इन चीज़ों को हमको कैसे यूज़ करना है। इसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले मैं यहाँ पर जो मैंने वन टेबल स्पून ये टमाटो का रस लेना है। उससे पहले एक चीज़ मेरे को ऐड करनी है जो कि हमारी स्किन के लिए वैसे तो बहुत अच्छी है लेकिन इस फेस पैक में एक बेस का काम करेगा, वो है फ्रेंड्स ये बेसन। बेसन वैसे भी आपकी स्किन के लिए एक नेचुरल क्लींजर है, इससे फेस वॉश कीजिए रेगुलर तौर पर, कोई साइड इफेक्ट नहीं होने वाला, आपकी स्किन से सारा ऑयल ये खींच लेता है। तो वन टेबल स्पून हमने बेसन डाला है, इसके साथ हाफ टेबल स्पून मैं इसमें मलाई का ऐड कर रही हूँ और साथ ही साथ वन टेबल स्पून ये जो मैंने टमाटो का कद्दूकस करके उसको रखा हुआ था, उसका गूदा है, आप चाहे तो मिक्सर में कर सकते हैं, अगर ज़्यादा आप करना चाहते हैं, लेकिन थोड़े से के लिए मिक्सर में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है तो इसलिए मैं कद्दूकस से इसको, इसका गूदा कद्दूकस कर लिया है। इसका मैं इसमें डाल रही हूँ और जो लास्ट चीज़ हमको इसमें ऐड करनी है, वो है फ्रेंड्स ये आलमंड ऑयल। इसका मैं यहाँ पर हाफ़ टेबल स्पून ले रही हूँ। फ्रेंड्स ये सभी चीज़ें जैसे मैंने आपको शुरू में भी बताया था, बिल्कुल नेचुरल है, कोई साइड इफेक्ट किसी भी चीज़ का आपकी स्किन पर नहीं होने वाला है। बस आपको इसको वीक में दो से तीन बार लगाना है। आप खुद देखेंगे कि आपकी स्किन पे एक नेचुरल सॉफ्टनेस आएगी, एक नेचुरल सपल आपकी स्किन हो जाएगी, बहुत ही सपल यानी कि आपकी स्किन आप खुद फील करके देखेंगे कि कितनी ज़्यादा सॉफ्ट हो गई है। बस इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से आपको मिक्स कर देना है। ये देखिए हमारा फेस पैक बनकर तैयार हो गया है। आप चाहे तो इसको दिन में यूज़ कीजिए, चाहे तो रोज रात को सोने से एक घंटा पहले इसको अप्लाई करके आप छोड़ दीजिए और थोड़ी देर सूखने दीजिए। नॉर्मल टैप वाटर से ही फेस धोइएगा और यूँ ही आप सो जाइए। सुबह उठकर आप फेस वॉश भी लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये आपकी स्किन पे एक बहुत ही सूदिंग, बहुत ही सपल इफेक्ट देगा। तो इसको अप्लाई करना है बस इस तरह से अपनी स्किन पे इसको लेकर और यूँ इस तरह से आपको एक फेस पैक की तरह इसको हल्के हल्के से अप्लाई कर लेना है। थोड़ी सी मोटी लेयर लगानी है, बिल्कुल पतली लेयर मत लगाइएगा। हाफ एन आवर के अराउंड इसको लगेंगे ज़रूर आपको सूखने में, लेकिन बहुत अच्छा एक इफेक्ट आएगा जब ये सूख जाएगा। तो थोड़ा सा इसको इस तरह से सर्कुलर मोशन में ऐसे फिंगर से उसको अप्लाई करके फिर आप इस अपनी स्किन से इसको साफ करिएगा। बहुत अच्छा इफेक्ट ये आपकी स्किन पे देने वाला है। आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होने वाली है, बहुत ज़्यादा मुलायम होने वाली है। और आप इस फेस पैक को लगाने के बाद इसके इफेक्ट के बारे में मुझे ज़रूर बताइएगा, ताकि मुझे भी पता चल सके कि आपको ये रेमेडी कितनी पसंद आ रही है। और अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पे भी इस रेमेडी को ज़रूर शेयर कीजिए, मेरी वीडियो को ज़रूर शेयर किया कीजिए और लाइक तो आपको इसको करना ही होगा अगर आपको इसका इफेक्ट मिलेगा तो। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद।